नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Patna में माध्यमिक व उच्च माध्यमिक विद्यालयों में शिक्षकों के एक हजार आठ सौ सैंतीस पद खाली। आज भारत आएंगे Lalu Yadav, Rohini ने कही ये बड़ी बात। Bihar में 30 से ज्यादा passenger ट्रेनों के बदले समय। Patna metro के निर्माण में CM Nitish ने पाँच सौ उनसठ करोड़ की दी मंजूरी।
महज ढाई घंटे भारत ने जीत लिया मुकाबला।
इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar के तीन senior IPS को मिली नई जिम्मेदारी। गृह विभाग के द्वारा अधिसूचना जारी कर यह जानकारी दी गई है कि Bihar के तीन senior IPS अधिकारी को नई जिम्मेदारी सौंपी गई है। बता दें कि जिन तीन वरिष्ठ IPS अधिकारियों को नई जिम्मेदारी दी गई है उनमें IPS निर्मल कुमार, सुनील कुमार और बच्चू सिंह मीना का नाम शामिल है। इनमें से IPS निर्मल कुमार को नई जिम्मेदारी के रूप में एडीजी रेल से स्थानांतरित कर एडीजी नागरिक सुरक्षा का प्रभार सौंपा गया है। तो वहीं IPS Sunil Kumar को एडीजी विशेष शाखा को एडीजी सुरक्षा बनाया गया है। इसके अलावा बच्चू सिंह मीना को एडीजी सुरक्षा से स्थानांतरित कर रेल एडीजी बनाया गया है। Patna में माध्यमिक व उच्च माध्यमिक विद्यालयों में शिक्षकों के एक हजार आठ सौ सैंतीस पद खाली। Bihar की राजधानी Patna में माध्यमिक व उच्च माध्यमिक विद्यालयों में विभिन्न विषयों के कुल एक हजार आठ सौ सैंतीस शिक्षकों के पद खाली है। बता दें कि दूसरे विषयों के आयोजित नियोजन के बावजूद नब्बे फीसदी पद खाली रह गए, यानी कि इतिहास, मनोविज्ञान, राजनीति शास्त्र, भूगोल, रसायन, भौतिकी सहित दूसरे विषय में शिक्षक विभाग को दस फीसदी भी योग्य अभ्यर्थी नहीं मिल सके। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह स्थिति केवल माध्यमिक विद्यालयों की ही नहीं बल्कि उच्च माध्यमिक विद्यालयों में भी शिक्षकों की संख्या कम है। पिछले साल कंप्यूटर शिक्षक सहित दूसरे विषयों के लिए नियोजन हुआ, लेकिन इक्यानवे फीसदी से ज्यादा पद खाली रह गए। Patna जिले में खासकर ग्रामीण इलाकों के स्कूलों में कंप्यूटर शिक्षकों की ही नहीं बल्कि सोशल साइंस और विज्ञान के विषयों में भी शिक्षकों की संख्या कम है। आज भारत आएंगे Lalu Yadav, Rohini ने कही ये बड़ी बात। आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव आज भारत वापस आ रहे हैं। वहीं उनके वापस आने को लेकर उनकी बेटी Rohini आचार्य के द्वारा अपने फेसबुक पोस्ट के जरिए कुछ बड़ी बातें कही गई है और साथ ही Lalu Yadav के भारत के लिए रवाना होने के वक्त का एयरपोर्ट का एक वीडियो भी साझा किया गया है। उन्होंने पोस्ट करते हुए लिखा है कि आप सबसे एक जरूरी बात कहनी है। यह जरूरी बात हम सबों के नेता आदरणीय लालू जी के स्वास्थ्य को लेकर है। ग्यारह फरवरी को पापा सिंगापुर से भारत जा रहे हैं। मैं एक बेटी के तौर पर अपना फर्ज अदा कर रही हूँ। पापा को स्वस्थ कर आप सबके बीच भेज रही हूँ। अब आप लोग पापा का ख्याल रखिएगा। पापा को स्वस्थ रखना अब आप सबकी जिम्मेवारी होनी चाहिए। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि चिकित्सकों का कहना है कि पापा को इन्फेक्शन से बचाना होगा। ज्यादा लोगों से मिलने को लेकर चिकित्सकों ने मना किया है। यदि किसी को मिलना भी है तो सब मास्क पहनकर मिले। Patna metro के निर्माण में CM Nitish ने पाँच सौ उनसठ करोड़ की दी मंजूरी। Bihar सरकार के नगर विकास एवं आवास विभाग के द्वारा Patna metro के निर्माण में खर्च करने के लिए पाँच सौ उनसठ करोड़ रुपए की मंजूरी दी गई है, जो Patna metro rail corporation limited को Bihar शहरी विकास अभिकरण के माध्यम से आवश्यकता अनुसार उपलब्ध करवाया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब तक Patna metro के निर्माण के लिए राज्य सरकार के द्वारा कुल एक हजार छह सौ सत्तर दशमलव पाँच आठ करोड़ रुपए दिए गए हैं। उसके विरुद्ध भू अर्जन मद में पीएमआरसीएल के द्वारा अब तक करीब 536 करोड़ रुपए और निवेश मद में चार सौ चौसठ करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। मालूम हो कि Patna metro रेल परियोजना में भूमि अधिग्रहण, विस्थापितों के पुनर्वास और प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप के मदों को छोड़ निवेश करने के लिए प्रोजेक्ट की कुल राशि का केंद्र व राज्य सरकार की हिस्सेदारी बीस बीस प्रतिशत है, जबकि बाह्य एजेंसी से साठ प्रतिशत राशि ली जानी है। Bihar में Patna आरा सासाराम तक होगा फोर लेन सड़क का निर्माण। Bihar में Patna आरा सासाराम तक फोर लेन सड़क का निर्माण होना है। इसकी लंबाई करीब 118 किलोमीटर तक में है। वहीं सोन नदी पर अरवल और भोजपुर के सहार के बीच करीब तीन किलोमीटर लंबा फोर लेन पुल का भी निर्माण किया जाएगा। बता दें करीब पैंतीस सौ करोड़ रुपए इस सड़क की अनुमानित लागत है। फोर लेन सड़क के निर्माण के लिए जमीन के अधिग्रहण की प्रक्रिया भी शुरू की जा चुकी है। मिली जानकारी के अनुसार इसके निर्माण के लिए एजेंसी के चयन की प्रक्रिया भी बहुत पूरी कर ली जाएगी। बताया जा रहा है कि साल दो हज़ार पच्चीस तक इस परियोजना के पूरी होने की संभावना है। Patna से भोजपुर, अरवल, रोहतास, सासाराम होकर वाराणसी तक सड़क और पुल के निर्माण से आने जाने में समय की बचत होगी। Bihar के व्यापारियों को भी सड़क और पुल के बन जाने से माल लाने से ले जाने में सहायता मिलेगी और वहीं दूसरी तरफ Patna से आरा और सासाराम तक का सफर भी आसान हो जाएगा। जेडीयू एमएलसी राधाचरण और अशोक प्रसाद के यहां चार दिन चली रेड। पिछले चार दिनों से इनकम टैक्स के द्वारा जेडीयू एमएलसी राधाचरण और बालू माफिया अशोक प्रसाद के ठिकानों पर छापेमारी की जा रही थी, जो बीते दिन समाप्त हो गई है। वहीं इस छापेमारी के दौरान जांच टीम के द्वारा दोनों के डेढ़ सौ से अधिक बैंक खातों के ऑपरेशन को बंद कर दिया गया है। वहीं करीब दो सौ करोड़ से अधिक लेन देन की जानकारी मिली है, जिस पर पेनल्टी की प्रक्रिया की कवायद जांच टीम के द्वारा शुरू कर दी गई है। इसके साथ ही छापेमारी के दौरान दोनों बिजनेस पार्टनर के पास से एक दशमलव चार दो करोड़ की राशि जांच टीम के द्वारा जब्त की गई है। इन सबके अलावा एमएलसी राधाचरण और अशोक कुमार के घर तथा ऑफिस सहित कुल पांच ठिकानों पर एक एक कमरे में छापेमारी के दौरान जब्त दस्तावेज को रखकर कमरों को सील कर दिया गया है, ताकि आवश्यकता पड़ने पर जांच टीम वहां जाकर दोबारा दस्तावेज को चेक कर सके। चौथे चरण के अंगीभूत कॉलेजों के शिक्षकों की प्रोन्नति जल्द। बहुत जल्द ही उन अंगीभूत विश्वविद्यालयों के शिक्षकों की प्रोन्नति होने वाली है, जिन्हें राज्य सरकार के द्वारा चौथे चरण में मान्यता प्रदान की गई है। इसके लिए उच्च शिक्षा निदेशक के द्वारा Patna विश्वविद्यालय को छोड़कर राज्य के सभी विश्वविद्यालय के कुल सचिव को पत्र भेज नियुक्ति प्रोन्नति की तिथि में बदलाव कर रिपोर्ट मांगा है। उसके आधार पर ही पंद्रह अप्रैल तक चयन व प्रोन्नति समिति का अनुमोदन प्राप्त कर प्रोन्नति संबंधी आदेश जारी किया जाएगा। इसके साथ ही पंद्रह मई तक शिक्षकों का वेतन भी निर्धारित कर दिया जाएगा और फिर पंद्रह जून तक इससे संबंधित पुर्जा निर्गत किया जाएगा। बता दें कि नियुक्ति तिथि या अर्हता तिथि जो बाद में हो, उसके आधार पर शिक्षकों की नियुक्ति प्रोन्नति तिथि का निर्धारण किया जाना है।
Chhapra में बहाल हुई इंटरनेट सेवा। पिछले कुछ दिनों से Bihar के छपरा में इंटरनेट सेवा बंद थी, लेकिन जब जिले के डीएम के द्वारा गृह विभाग को पत्र लिखकर पूरी तरह से इंटरनेट सुविधा बहाल करने का आग्रह किया गया, जिससे विभाग के द्वारा स्वीकार कर लिया गया और इंटरनेट सेवा बहाल कर दी गई है। दरअसल Bihar के छपरा के मांझी थाना क्षेत्र के मुबारकपुर गाँव में हुए संघर्ष के बाद मामले को शांत करने के लिए Bihar सरकार के गृह विभाग के द्वारा छपरा में इंटरनेट सेवा कुछ दिनों के लिए बंद करने का निर्णय लिया गया था। सबसे पहले जिले में आठ फरवरी रात ग्यारह बजे तक इंटरनेट सेवा को रोका गया था, लेकिन बाद में 10 तारीख तक इंटरनेट सेवा बंद करने का आदेश जारी कर दिया गया था, जिसे अब बहाल कर दिया गया है और साथ ही इस पूरे इलाके में अभी भी पुलिस के द्वारा कैंप की जा रही है। Bihar में 30 से ज्यादा passenger ट्रेनों के बदले समय। Bihar में ट्रेनों के परिचालन में हो रहे लेट लतीफी के कारण 30 से ज्यादा passenger ट्रेनों के समय में बदलाव कर दिया गया है, ताकि ट्रेनों की लेट लतीफी को दूर किया जा सके। बता दें कि रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी वीरेंद्र कुमार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार ट्रेनों के समय पालन में और सुधार के लिए समस्तीपुर एवं सोनपुर मंडल के passenger ट्रेनों के आगमन व प्रस्थान के समय में संशोधन किया गया है, जो आगामी बारह फरवरी दो हजार तेईस से प्रभावी तौर पर लागू होगी। बता दें कि जिन ट्रेनों के समय में परिवर्तन किया गया है उनमें Gorakhpur Narkatiaganj passenger train, Narkatiaganj Raxaul passenger train, Muzaffarpur Narkatiaganj passenger train और नरकटियागंज गोरखपुर passenger ट्रेन समेत और भी ट्रेनें शामिल हैं। राजधानी Patna में बनेंगे तीन five star hotel. बहुत जल्दी Bihar की राजधानी Patna के पर्यटन में बढ़ावा मिलने वाला है। दरअसल Patna को अगले तीन वर्ष में तीन five star hotel मिलेंगे, जिसे कुल 900 करोड़ की लागत से तैयार किया जाएगा। बता दें कि इन तीनों five star hotel का निर्माण होटल पाटलिपुत्र अशोक, सुल्तान पैलेस और बांकीपुर बस स्टैंड परिसर में निजी क्षेत्र की भागीदारी से किया जाएगा। बता दें कि इन होटलों में एक हजार पचहत्तर कमरे होंगे, जिसके निर्माण को लेकर जल्द ही पर्यटन विभाग के द्वारा टेंडर भी जारी किया जाएगा। हालांकि टेंडर जारी करने के लिए समिति के द्वारा कुछ दिशा निर्देश दिए गए हैं, जिसका पालन करने के बाद ही टेंडर निकाला जा सकता है। बता दें कि समिति में पर्यटन, वित्त, राजस्व एवं भूमि सुधार, नगर विकास एवं आवास विभाग और उद्योग विभाग के सचिव, प्रधान सचिव या अपर सचिव सदस्य के रूप में शामिल हैं। अमित शाह का 25 को मिशन Bihar, तैयारी में जुट गई BJP. लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर गृह मंत्री अमित शाह Bihar के बेतिया में आने वाले हैं, जिसको लेकर BJP की ओर से तैयारियां पूरी कर ली गई है। बता दें कि BJP के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार अमित शाह वाल्मीकि नगर लोकसभा क्षेत्र की जनता को लौरिया के साहू जैन हाई स्कूल के स्टेडियम से ग्यारह बजे से संबोधित करेंगे। उन्होंने कहा कि अमित शाह का वाल्मीकि नगर लोकसभा क्षेत्र में आगमन हो रहा है। पच्चीस फरवरी को ग्यारह बजे वह साहू जैन हाई स्कूल के मैदान में सभी कार्यकर्ताओं को संबोधित करेंगे। उन्होंने कहा कि यह हमारे जिले के लिए हर्ष की बात है कि हमारे वाल्मीकि नगर लोकसभा क्षेत्र के वासियों को गृह मंत्री का मार्गदर्शन मिलेगा।
Bihar के डॉक्टर और नर्सों के पोस्टिंग को लेकर Tejashwi Yadav का ऐलान। बीते दिन ज्ञान भवन में आयोजित राष्ट्रीय फाइलेरिया उन्मूलन कार्यक्रम में उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav के द्वारा Bihar के डॉक्टरों और नर्सों की पोस्टिंग को लेकर एक बड़ी घोषणा की गई है। उन्होंने कहा कि स्वास्थ्य विभाग डॉक्टरों और नर्सों को उनके होम डिस्ट्रिक्ट में पोस्टिंग करने की तैयारी कर रहा है। इसके साथ ही नर्सों के एएनएम का स्टेट कैडर भी बनाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि राज्य में स्वास्थ्य सेवा को सशक्त बनाने के लिए साठ हजार चिकित्सकों, नर्सों और पारा मेडिकल स्टाफ की नियुक्ति की जाएगी। इसके साथ ही विभाग के द्वारा पब्लिक हेल्थ कैडर भी तैयार किया जा रहा है, जिससे मानव बल को मानकों के अनुसार पदस्थापन करने में सुविधा मिलेगी। मिशन साठ दिन को आगे बढ़ाते हुए राज्य के पुराने अस्पताल भवनों को तोड़कर नया बनाया जाएगा और आवश्यकता पड़ने पर जीर्णोद्धार भी किया जाएगा। तेज प्रताप के घर से चुराए पैसे पर ऐश कर रहा पुराना कर्मी। पर्यावरण एवं वन मंत्री तेज प्रताप यादव के द्वारा अपने पुराने कर्मी को लेकर पुलिस को यह जानकारी दी गई है कि उनका पूर्व नौकर चंदन महंगे होटल में ऐश कर रहा है और इसका वीडियो वो अपने सोशल मीडिया पर भी शेयर कर रहा है। इसके साथ ही तेज प्रताप यादव ने पुलिस के प्रति नाराजगी भी जताई है। दरअसल चंदन Patna का रहने वाला है और इसने बीते साल सत्ताईस मई को तेज प्रताप यादव के दो एम स्ट्रीट रोड स्थित सरकारी आवास से लाखों कैश और महंगे सामान चोरी कर लिए थे और फिर फरार हो गया था, जिसके बाद मंत्री के द्वारा एफआईआर दर्ज करवाया गया था। लेकिन इतने समय बाद भी अब तक पुलिस के द्वारा कोई कार्रवाई नहीं की गई है। इस मामले को लेकर मंत्री के द्वारा सचिवालय थाना को भी लिखित आवेदन दिया गया है और चंदन से पैसे दिलवाने की मांग की गई है।
महज ढाई घंटे भारत ने जीत लिया मुकाबला। खेले जा रहे Border Gavaskar trophy test series में भारत ने ऑस्ट्रेलिया को पहले टेस्ट मैच में एक पारी और 132 रनों से हरा दिया। नागपुर के वीसीए स्टेडियम में दूसरी पारी में भी कंगारू टीम के बल्लेबाज रविचंद्रन अश्विन और रविंद्र जडेजा के आगे धराशायी हो गए और पूरी टीम महज इक्यानवे रनों पर ढेर हो गई। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से स्टीव स्मिथ टॉप स्कोरर रहे, उन्होंने नाबाद 25 रन बनाए। ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों के पास भारतीय गेंदबाज खासकर अश्विन और जडेजा का कोई जवाब नहीं था, वो एकदम निरुत्तर हो गए। भारत की पहली पारी समाप्त होने के बाद कंगारू टीम बल्लेबाजी करने उतरी। उनके सामने चुनौती बड़ी थी क्योंकि भारत ने पहली पारी में 200 से ऊपर की बढ़त बनाई थी, लेकिन अश्विन की घूमती गेंदों का उनके पास कोई जवाब नहीं था। इस शानदार जीत के साथ भारतीय टीम ने चार मैचों की सीरीज में एक शून्य की बढ़त बना ली है।
जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी शनिवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए, जिसके बाद राजधानी Patna में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है मृत्युंजय कुमार, मुटु रंगीला, नुसरत बनो, कुश कुमार यादव, सदुल्लाह पलवी, रंजीत मिश्रा, अनवर करीम खान, नन्नू गोलू कुमार, शंकर मुखिया, कन्हैया कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, महमूद अंसारी, मोहम्मद नौशद राजा, भान प्रकाश मौर्य, रवि कुमार राम। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में ठंड की क्या स्थिति है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।